Hello friends, welcome to Paswan study stage. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग गुणनखंड ज्ञात करना सीखेंगे। सवाल दिया गया है एक्स स्क्वायर माइनस अठारह एक्स प्लस इक्यासी, इसके गुणनखंड ज्ञात करना है। तो गुणनखंड ज्ञात करने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान देना है, ये जो x के साथ जो पद लिखा रहता है अठारह लिखा हुआ है, इसको ऐसे दो भागों में विभाजित करना है जिसका गुणनफल इक्यासी हो और जोड़फल अठारह हो। तो हमको मान लीजिए अभी नहीं पता है संख्याएं कि कौन-कौन सी होंगी, तो हम जिसका गुणनफल जो दिया गया है उसका जो है हम लासा निकालेंगे। तो लासा कैसे निकाला जाता है, पहले आप तीन से मल्टी इसको भाग देंगे तो ये आ जाएगा सत्ताईस, फिर तीन से भाग देंगे तो ये आ जाएगा नौ, फिर तीन से भाग देंगे आ जाएगा तीन, फिर तीन से भाग देंगे आ जाएगा एक। तो इसका जो लासा मिल रहा है तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, ये इस तरह मिल रहा है। तो हम इन्हीं से जोड़ेंगे, अगर तीन तिरों को नौ और तीन तिरों को नौ जोड़ दें तो अठारह बन जा रहा है और गुणनफल भी इक्यासी हो जा रहा है। तो हम नौ और नौ दो संख्याएं मिली। अब तो हम पहले लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस नौ प्लस नौ। अब अठारह को हमने नौ प्लस नौ में भी लिख दिया और इसका गुणनफल अगर करेंगे तो इक्यासी आ जाएगा। अब इसके साथ x चल रहा है तो x कर देंगे, अब प्लस इक्यासी चल रहा है। अब हमको क्या करना है, x का गुणा अंदर करा देना है। तो हम x का गुणा अंदर कराएंगे नौ एक्स, और ये माइनस और प्लस जब जुड़ेगा तो माइनस हो जाएगा x plus इक्यासी। अब हमको पहली वाली जो ये दो पहले लिखे गए हैं इनसे हमको x common दिख रहा है तो हम x common कर लेंगे। अब यहाँ पर क्या बचेगा, x बचेगा, क्योंकि x square था तो एक x common हो गया तो x बचा। फिर यहाँ पर अगर हम x common कर लिए तो क्या बचेगा, नौ, तो हम नौ लिख दिए। फिर उसके बाद हम दूसरी संख्या में क्या कॉमन हमको दिख रहा है, माइनस का नौ कॉमन दिख रहा है, तो माइनस का नौ हम इससे कॉमन ले लिए। फिर इसके बाद ब्रैकेट लगाया, यहाँ पर अगर नौ कॉमन ले लिया है तो x बचा है, और यहाँ माइनस हमने कॉमन लिया है तो अगर हम इसका माइनस यहाँ पर अगर लगा देंगे तो ये प्लस फिर से बन जाएगा, तो इसलिए इसको हम माइनस यहाँ पर रखेंगे। अब इक्यासी में अगर नौ का कॉमन ले लिया है तो नौ नहीं इक्यासी होता है तो नौ जो है यहाँ पर फिर आ जाएगा। अब फिर इनमें से एक बार फिर से कॉमन है एक्स माइनस नौ, तो एक्स माइनस नौ एक बार कॉमन हो गया, और जो ये पद रहते हैं इनको अलग एक कोष्ठक में लिख दिया जाता है। तो एक्स माइनस नौ, एक्स माइनस नौ दो कॉमन है। अगर एक संख्या दो बार लिखी हो और गुणा में हो तो उसको हम वर्ग में लिख देते हैं एक्स माइनस नौ का होल स्क्वायर। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो फर्स्ट नंबर हो जाएगा एक्स माइनस नौ का होल स्क्वायर। इस प्रकार गुणनखंड हल करते हैं। एक और क्वेश्चन हम देखते हैं।
दूसरा क्वेश्चन दिया गया है एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस आठ के गुणनखंड हैं। तो सबसे पहले हम फिर से वही सूत्र लिखेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस आठ। अब हमको छः के ऐसे दो भाग करने हैं जिनका गुणनफल आठ हो और जोड़ने पर, आपस में जोड़ने पर छः आए। तो अगर हम कर दें चार और दो, चार दूनी आठ होता है और चार अब प्लस दो करेंगे तो छः आता है। तो हम चार और दो छः के ऐसे दो गुणनखंड किए हैं। अब यहाँ पर चल रहा है एक्स स्क्वायर, चार और दो लिख दिए, आगे क्या चल रहा है एक्स अब प्लस आठ। अब हम इसको अंदर मल्टीप्लाई करा देंगे एक्स का। तो ये दूसरा सवाल है, इसको ध्यान देना। यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स आ जाएगा, इसका जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, फिर प्लस दो एक्स आ जाएगा। अब प्लस क्या चल रहा है आगे आठ। अब हम इससे फिर कॉमन उसी प्रकार करेंगे, इससे एक्स कॉमन हो रहा है इन दोनों से, तो हम एक्स कॉमन ले लिए हैं। अब एक एक्स यहाँ पर बचा, और फिर यहाँ पर क्या बचेगा चार। दूसरे से क्या कॉमन मिल रहा है, प्लस का दो कॉमन मिल रहा है, आगे क्या बचेगा एक्स प्लस चार। तो ये भी उसी प्रकार का बन गया है। अब एक्स, एक्स प्लस चार, एक्स प्लस चार यहाँ पर मिल रहा है, तो फिर से हम एक बार लिख देंगे एक्स प्लस चार, और दूसरे में क्या लिख देंगे, जो संख्याएं बचती हैं, तो एक्स प्लस दो, ये इसका गुणनखंड हो जाएगा। तो इसमें सही ऑप्शन जो दिया, दिया गया है ये सेकंड नंबर दिया गया है, एक्स प्लस चार और एक्स प्लस दो। इसी प्रकार फिर से एक सवाल और हल करेंगे। दिया गया है x square plus two x minus पंद्रह। तो हम दो के ऐसे भाग करें जिसको जोड़ने घटाने से क्या आए, दो आए और गुणा करने पर पंद्रह आए। जो इन दोनों संख्याओं का जोड़ घटाना होगा, अगर उन्हीं दो संख्याओं को हम आपस में गुणा कर दें तो पंद्रह आए, लेकिन माइनस लगाए तो माइनस का पंद्रह आना चाहिए। तो हम दो के क-, कि-, कैसे भाग करेंगे, तो हम अगर यहाँ पर ध्यान दें, माइनस का पाँच यहाँ पर नहीं, प्लस का पाँच और माइनस का तीन कर दे रहे हैं दो संख्याएं, तो इनका गुणनफल क्या आएगा, माइनस का पंद्रह आएगा और जोड़ने पर प्लस का दो आ जाएगा। तो यही दो संख्याएं बन रही हैं। इनको अगर फिर से आपको अगर नहीं पता है कि कैसे ज्ञात करते हैं तो इसका एलसीएम ले लिया जाता है, जो बाद वाली संख्या रहती है। अगर हम पंद्रह का एलसीएम ले लेते हैं तो सबसे पहले कैसे कटेगा, तीन से कटेगा, यहाँ पर पाँच आया, अब पाँच से कटेगा तो आ गया ना ये पाँच तीन। तो इसमें आपको चिन्ह थोड़ा ध्यान देना है, जो संख्या बड़ी होगी वो प्लस की यहाँ पर लिखी जाएगी, पाँच बड़ी होगी और तो और माइनस तीन लिख देंगे। अब इसका गुणनफल माइनस पंद्रह आना चाहिए तो माइनस और प्लस का गुणनफल पंद्रह आएगा।
माइनस का पंद्रह। अब यहाँ पर हम फिर से लिख रहे हैं एक्स स्क्वायर, अब इसको हम फिर से अंदर लिख रहे हैं पाँच माइनस तीन, पाँच में तीन घट जाता है तो दो उसी प्रकार बन जा रहा है ना। तो इसी प्रकार जो है आपको सेट करना होता है। अब इसको अंदर हम गुणा करा देते हैं एक्स का, तो पाँच एक्स माइनस तीन एक्स माइनस पंद्रह चल रहा है। अब इससे क्या कॉमन है एक्स, तो आ जाएगा यहाँ पर एक्स प्लस पाँच। इससे क्या कॉमन मिल रहा है, माइनस का तीन कॉमन मिल रहा है, तो माइनस तीन लिखेंगे। अगर यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया है तो यहाँ पर एक्स बचेगा, और यहाँ से हमने माइनस कॉमन ले लिया है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, और तीन कॉमन ले लिया है यहाँ बचेगा पाँच। अब हम यहाँ पर देख पा रहे हैं ए एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस पाँच दोनों में लिखा गया है, तो हम एक्स प्लस पाँच एक कोष्ठक में लिख देंगे और एक्स माइनस तीन एक कोष्ठक में लिख देंगे, तो एक्स माइनस तीन ये इसका गुणनखंड हो जाएगा। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसी वीडियो हमारे YouTube चैनल पर आपको मिलते रहा करेंगे।